राहुल गंधी ने विदेशी राजदुत की मोटकी के समक्ष कहा कि देश को इसलामिक जहदी आत्रंगवाद से हिंदों से ज़ादा खत्रा है विदेशी राजदुत के समक्ष के बात कहके राहुल गंधी ने ना सिर्फ हिंदों का पर देश का अपमान किया है देश का कोई राजदेता कभी विदेशी लोगों के समक्ष देश की बात नहीं करता है आज तक देश के एक भी हिंदों को देश की सर्वो चनायले ने सजा नहीं बताई है आतंगवाद के मुद्दे तक तब तक देश के पूरे हिंदों को आतंगवाद के लिए जिम्मेदा ठगराना और सिर्फ भारत नहीं पुरी दुनिया में जिहादी आतंगवाद ने वर्ल्टेट सेंटर से लेकर दिली तक तबाह मचाया है उनकी तुलना ये देश के हिंदों से करना ये देश का आपमान है जब बाल्टा हाउस के मुद्दे पर जीग्वेई सिंग आजमगर चले गए हैमंद करकरे के बारे में उन्होंने निवे वक्तवे दिया और चिदम बरम ने भगवा आतंगवाद के बारे में कहा तब लग रहा था कि कुछ लोग बोल रहे हैं अब रिस्पस्ट लग रहा है कि यह बहुत बड़ा सडियंत्र का हिस्सा है और राहुल गांधी के हिसारे पर हो रहा है राहुल गांधी को और कॉंग्रेस को देश के हिंदों की माभी मागनी चाहिए यह ना देश के हिंदों को यह तै करना चाहिए कि देश में फिर से जिहादियों को बचा कर हिंदों को अत्मानित करने वाली कोई मुस्लिम लिख खड़ी हो रही है और कल तक जो महमद अली जिन्ना की भूमिका थी कि देश के हिंदों को गाली दो और जिहादियों को बचाओ वो भूमी का राहूर गंधी अदा कर रहा है ऐसा देश के लोग पस्ट मानेंगे